अंकल मुझे केस करना है केस? क्या मज़ाग है? अंकल मैं सच बोल रहा हूँ, देखो मैं फीज भी लाया हूँ तुम्हें अंदर आने किस नहीं दिया? आप एक बार मेरी बात तो सुनिये अच्छा ठीक है, मगर सिर्फ पांच मिनिट, ओके? बैठो तुम्हारा नाम क्या है? गोपाल गोपाल तो इस नन्य गोपाल को किस पर केस करना है? पापा और मम्मी पर मम्मी पापा? पर अपने मम्मी पापा पर केस क्यों? क्योंकि वो मुझे होस्टल में बेजना चाते हैं वो तो अच्छी बात है ना? वहाँ जाकर तुम डिसिप्लिन सीखोगे, पढ़ाई लिखाई करके बड़े आदमी बनोगे लेकिन अंकल, वो तो बस मुझसे पीशे चुड़वाना चाहते हैं मैं समझा नहीं अंकल, आपके ममी पापा आपका ख्याल रखते होंगे न हाँ, बिल्कुल रखते थे कैसे रखते थे? वही, जैसे सब के ममी पापा रखते हैं, वैसी ही रखते थे मेरे पापा रोज सुबह अपनी मोटर साइकल से मुझे स्कूल छोड़ने जाते थे और वापस लेकर आते थे अच्छा? उन्होंने मेरी हर जब, हर ख्वाइश पूरे, मुझे पढ़ाया, लिखाया इस काबिल बनाया कि आज मैं शहर के सबसे बड़े लॉयर्स में से एक हूँ और आपके ममी, वो भी सब केर करती होगी न? अरे मा से ज़्यादा तो क्या ही कोई केर कर रही ता मेरी मा के लिए तो मैं पूरी उनकी जिंदगी था मेरे लिए नए-नए पकवान बनाती थी, मुझे नए-नए कपड़े दिलाती थी हमारे घर में जब को इतिवार होता था, तो मेरी मा भले ही पुरानी साड़ी पहन ले पर मैं कभी पुराने कपड़े पहन हूँ, ऐसा कभी नहीं होता था और आज भी, मेरी मा के पास एक छोटे लड़ू गोपाली तुम्हे हरानी होगी कि वो उनका बच्चों की तरह क्याल रखती है बड़ी भूली है वो लेकिन मेरी मुमी पापा मेरे फिल्कुल भी प्यारने करते है लगता है शेतानी बहुत करते हो तुम्हें लेकिन आप भी ते शेतानी करते होगे न शेतानी तो सभी बच्चे करते हैं और मैं तो कुछ जादा ही शेतान था पर मैं जब भी शैतानी करता, मेरे पापा मुझे जरूर डाटते हैं और मेरी माँ, वो पीच में ढाल बनकर हमेशा मुझे बचा ले दीती तो आपको कभी उन्होंने दूर क्यों नहीं बेजा? अरे, शायद उन्हें लगता हो कि अपने पास रखकर वो मेरा जादा अच्छे से ख्याल रख सकते हैं जैसे तुमारे पेरेंट्स को लग रहा है कि वो होस्टल भीज कर तुमारा अच्छे से ख्याल रख सकते हैं वही तो अंकल, ख्यार रखने के दिए, मम्मी पापा से बहतर कौन होगा ये बात तो ठीक है तुमारी, मम्मी पापा से बहतर कौन ख्यार रखेगा तो फिर आप अपने मम्मी पापा को विद्धा अश्रम क्यो भेज रहे हो क्या मतलब, तुम्हें सब कैसे पता, कौन हो तुम, किस ने भेज़ा तुम्हें आप मैं गोपाल, लड़ो गोपाल, और मुझे किसी ने भेजा नहीं है, मैं तो मा के कहने पर आया हूँ कौन हो तुम, मा ने मुझे कहा, मैं आपको समझाओ तो फिर मैं आ गया वाट रभबिश वोत हो गया तुम्हारा यह मजाक उठो यहांसे अरे बेख क्या रहो उठो उठो देखो जो भी हो जाओ यहांसे जिसमाब आपने आपको ख्याल रखा आपको प्याय किया आपको सब कुछ दिया आप उन्हें घर से कैसे निकाल सकते हो कौन हो तुम यह कानहा जिसे हमने लाड़ प्यार से पाला था आज वो हमें बेखर कर रहा है हमें पुरुद्धाश्रम भेज रहा है आपसे एक ही विंती है हमारी जाने के बाद आप उसका ख्याल रखियेगा तो श्रॉव श्रॉव श्रॉव। सुनिता, शिवाब, हादी सर, यह बच्चा यहाँ कैसे है, किसने आने दिया इसको अधर? सर यहाँ तो कोई बच्चा नहीं है अंकर मुझे केस काने, देखो मैं फीज भी लाया हूँ मैं गोपाल, लड्डू गोपाल, मैं तो मा के कहने पर आया हूँ जिस माब आपने आपका ख्याल रखा, आप उन्हें घर से कैसे निकाल सकते हो क्या हुआ सर, आप परिसान लग रहे है, पानी बदर कुछ लाओं? नहीं नहीं, कुछ नहीं चाहिए, तुम जाओ यहां से, ओके से किशन कहा हो तुम, जांदे हो ना, ममी पापा को छोड़ने जाने है तुम्हें, घर कब तक आ रहे हो? आ रहा हूं मैं, पर ममी पापा को व्रिधाश्रम छोड़ने नहीं, उनसे माफी मागने है क्या है, हेलो, क्या है?